पश्चिम बंगाल विधानसभा ने राज्य का नाम बदलकर बांग्ला करने के प्रस्ताव को आज पारित कर दिया है, लेकिन राज्य को इस प्रस्ताव पर अब गृह मंत्रालय की अंतिम मंजूरी का इंतजार करना होगा। इस कदम का उद्देश्य राज्य के नामों की वर्णमाला के अनुक्रम में पश्चिम बंगाल को ऊपर लाना है। प्रस्ताव के अनुसार अब तीन भाषाओं बंगाली, अंग्रेजी और हिंदी में राज्य का नाम बांग्ला होगा। इससे पूर्व केंद्र ने राज्य सरकार के उस प्रस्ताव को खारिज कर दिया था जिसमें बंगाली भाषा में राज्य का नाम बांग्ला, अंग्रेजी में बंगाल और हिंदी में बंगाल करने की बात कही गई थी। केंद्र ने वर्ष 2011 में Mamta Banerjee सरकार में राज्य का नाम बदलकर पश्चिम बंगो किए जाने संबंधी प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। Mamta Banerjee ने विधानसभा में कहा कि नाम परिवर्तन को लेकर कई बार विस्तृत चर्चा हो चुकी है और अंतिम बार 29 अगस्त 2016 को इस विषय पर विचार विमर्श हुआ था, लेकिन केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दो वर्षों तक नाम परिवर्तन के हमारे प्रस्ताव पर कोई कार्यवाही नहीं की थी। मुख्यमंत्री ने कहा कि गृह मंत्रालय ने हमें कहा था कि हम राज्य के तीन नाम मंजूर नहीं कर सकते। साथ ही मंत्रालय ने यह भी कहा था कि हमें राज्य के लिए कोई एक नाम चुनना होगा और विधानसभा में एक अन्य प्रस्ताव पारित करना होगा। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बांग्ला नाम इसलिए चुना गया क्योंकि यह बंगाल की पहचान है। हम इसे बंगाल नहीं कह सकते क्योंकि गैर हिंदी भाषी लोगों के लिए यह एक समस्या बन रही है। Mamta Banerjee ने कहा कि इस प्रस्ताव को सर्वसम्मति से पारित किया जाए और इसे केंद्र की मंजूरी के लिए भेजा जाए। बता दें कि राज्य के शिक्षा मंत्री पार्था चटर्जी ने सदन में इस प्रस्ताव को पेश किया था, जो अब सर्वसम्मति से पारित हो चुका है।